कढ़ी पत्ता या मीठी नीम। किचन के लिए एक सबसे उपयोगी पौधे की बात की जाए तो उसमें सबसे पहला नाम जो आता है वो कढ़ी पत्ता का आता है। तो सभी के घरों में लगभग कढ़ी पत्ता लगा होता है, मिलता है आपको। कढ़ी पत्ता एक परमानेंट पौधा है और बहुत ही आसान है इसको अपने किचन गार्डन, टेरेस गार्डन में उगाना। देखिए दोस्तों, ये मेरा पौधा है, करीब ढाई साल से मैंने इस गमले में लगा रखा है ग्रो बैग में। ये बारह बाई बारह इंच का ग्रो बैग है और काफ़ी अच्छे से ये ग्रो कर रहा है। तो आज की वीडियो में हम इसी की ग्रोइंग टिप्स के बारे में बात करेंगे। और देखिए मेरा पौधा कितना घना है और बुशी है। तो इस प्रकार इस पौधे को कैसे बनाना है, घना कैसे, ज़्यादा से ज़्यादा घना कैसे होगा और इसकी जो पत्तियां आपको दिख रही हैं कितनी ग्रीन और इसमें जो चमक है वो कैसे आएगी, साथ में इसमें कौन सी बीमारी लगती है और उस बीमारी के लिए हम क्या उसका उपचार कर सकते हैं, कैसे उसे रोक सकते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं और वीडियो आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कढ़ी पत्ता के बारे में। दोस्तों ये जो पौधा होता है, ये मैंने आपको पहले ही बताया, ये परमानेंट पौधा होता है और इसका जो ग्रोइंग पीरियड होता है दोस्तों, जो फरवरी के बाद से स्टार्ट होता है इसमें ग्रोथ और अक्टूबर नवंबर तक इसमें ग्रोथ चलती है। जब सर्दियां आती हैं तो इस ये अपने डोरमेंसी में चला जाता है, अपनी ग्रोथ को रोक देता है। तो अभी जो बेस्ट टाइम है, मानसून चल रहा है, तो ऐसे में आप इसमें कुछ काम जो है, जो मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूँ, वो करके आप पौधा घना कर सकते हैं, बूसी कर सकते हैं, ताकि जो डोरमेंसी में है तो पौधा आपका वहाँ मरा हुआ ना दिखे। दोस्तों सबसे पहली चीज़ कि कढ़ी पत्ते के पौधे के लिए जो मिट्टी आप बनाते हैं, मिट्टी की हम बात कर लेते हैं, तो मिट्टी में मॉइस्चर चाहिए। कढ़ी पत्ता मॉइस्चर को पसंद करने वाला पौधा है, तो जो मिट्टी आप बनाएंगे उसमें मॉइस्चर होल्ड होना चाहिए, पानी टिकना नहीं चाहिए लेकिन मॉइस्चर होल्ड होना चाहिए। देखिए इस प्रकार से। तो जो मिट्टी आप बनाएं उसका कॉम्बिनेशन मैं आपको बता दूं, जिसमें आप 50% नॉर्मल गार्डन सॉइल, 30% वो कोकोपीट, साथ में 20% कंपोस्ट, ये रेशियो होना चाहिए मिट्टी का। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी, जो अगर आप चाहें तो पौधा नर्सरी से ले आ सकते हैं, अगर कहीं सीड्स मिल जाते हैं तो आप उससे भी पौधा ग्रो कर सकते हैं, या फिर कटिंग से भी ग्रो हो जाती है। मैक्सिमम आपने देखा होगा यूट्यूब पे जो वीडियो छोटे पौधे को लोग घना बनाते हैं, मैंने थोड़ा सा पौधे को बड़ा किया है, उसके बाद इसकी पिंचिंग की है ताकि ये पौधा मेरा एक पेड़ की तरह दिखाई दे छत पे जब मैं आऊँ तो। तो आप देख सकते हैं ये पौधा मेरा किस प्रकार से दिख रहा है। तो आपकी अगर इच्छा है तो आप छोटे पौधे की पिंचिंग कर दें, पौधा छोटा हो तो पिंचिंग कर दें, तो पौधा वहीं से घना होने लग जाता है। मैंने थोड़ा बड़ा करके किया है। अब पिंचिंग किस प्रकार से करनी है, तो जो न्यू ग्रोथ होती है, न्यू टिप्स आती है, तो वहाँ से आपको जो टिप होती है उसको पिंच कर देना होता है ताकि पौधा नई नई ब्रांचेस निकाले। अभी मैं आपको दिखाऊं, देखिए इसमें फ्लावर्स आने लगे हैं। तो अगर आपको सीड्स चाहिए हो तो आप इन्हें छोड़ें, अन्यथा इसको आप हटा दें इस प्रकार से, क्योंकि पौधा फिर अपनी एनर्जी जो है सीड पॉट बनाने में वेस्ट करता है। अब ये देखिए, ये सीड्स हमने हटा दिया है, तो यहाँ से पौधा नई ग्रोथ लाएगा और अपनी जो एनर्जी है वो इस पौधे की ग्रोथ में लगाएगा। तो इस प्रकार से जो भी आपको सीड पॉट्स दिखें उन्हें हटाते रहें तो पौधा और ज़्यादा बूस्ट होगा उसकी ग्रोथ और घना होगा। साथ में पिंचिंग करना बहुत ही आवश्यक होता है। तो जो टाइम होता है पिंचिंग का दोस्तों, मानसून में करें या फिर फरवरी मार्च में कर लें, जिससे कि पौधे की ग्रोथ जो होती है वो बहुत अच्छे से निकल के आती है, खिल के आती है। तो जहाँ जहाँ आपको सीड पॉट दिखे या फिर नई ग्रोथ जो जहाँ से आपको ढेर सारे ब्रांचेस लेनी है, वहाँ पे आप पिंच कर दें। तो इस प्रकार से हमने देखिए, ये देखिए यहाँ से हमने पिंच करी हुई है और हर जगह देखिए जो कटिंग है हमारी, हमने प्रून किया हुआ है, वहाँ वहाँ से पौधे ने नई ग्रोथ स्टार्ट की हुई है। तो देखिए यहाँ से हमने कट किया, यहाँ से तीन ब्रांचेस निकली हैं, साथ में यहाँ से देखिए किया हुआ है तो यहाँ से भी नई नई ब्रांचेज आई हैं। तो जहाँ से हमने किया हुआ वहाँ से ढेर सारी नई ब्रांचेज आई हैं, तो इससे पौधा काफ़ी घना हो जाता है। साथ में एक चीज़ जरूर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जब हार्ड प्रूनिंग करते हैं तो जो भी ब्रांच आप कट करते हैं वहाँ पे उसको फंगिसाइड या हल्दी पाउडर से सील करना ना भूलें। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके लिए रखना कहाँ है इसे। तो उससे पहले हम बात करते हैं इसके गमले की साइज़ की। तो देखिए ये छोटे से छोटे गमले में काफ़ी इजीली ग्रो हो जाता है। अगर आप इसे 12 इंच का ग्रो बैग देंगे तो काफ़ी अच्छे से ये ग्रोथ होता, इसमें ग्रो होता रहेगा। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि इसको बार बार रिपोर्टिंग या जो चेंज करते हैं हम जगह कभी उठा के उधर कभी उठा के उधर रखते हैं, तो ये पसंद नहीं है। अगर आप बार बार रिपोर्ट करेंगे इसे तो पौधा शौक में चला जाएगा, हो सकता है मर भी जाए। अभी तक ढाई साल से मैंने इस पौधे को लगाया और एक भी बार मैंने रिपोर्ट नहीं किया है। नेक्स्ट ईयर शायद जरूरत पड़े रिपोर्ट की तो उसकी वीडियो आपके साथ जरूर साझा करेंगे हम। तो उसके बाद दोस्तों बात करते हैं जो सनलाइट की। तो कढ़ी पत्ता का जो पौधा होता है वो आपको जो एक धूप होती है काफ़ी तेज़ ब्राइट सनलाइट होती है उसमें नहीं रखना है। या मान लीजिए आप दिन में तीन से चार घंटे की सनलाइट अगर आप इसको देते हैं तो वो इसके लिए बहुत ही सफिशियंट होगा और उसमें काफ़ी अच्छे से पौधा आपका ग्रोथ करेगा। जब धूप ज़्यादा लगने लगती है तो इसकी जो पत्तियां होती हैं ये येलो होके इसमें ड्राई होने लगती हैं और इसमें स्पॉट्स आने लगती हैं ब्राउन कलर की। तो ये जो धूप की वजह से ये इसमें प्रॉब्लम पैदा होती है। तो अगर आपके पौधे में ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसे धूप से बचाएं और शेडेड प्लेस में रखेंगे तब भी इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती रहेगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसमें कंपोस्टिंग की। तो कंपोस्टिंग से पहले जो ज़रूरी चीज़ है वो है महीने में एक बार आप इसकी मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर कर दें, जिससे कि जो हवा है वो रूट्स तक आती जाती रहे। तो रूट्स को ऑक्सीजन मिलेगा तो रूट्स हेल्दी होगी। रूट जितनी हेल्दी होगी पौधा उतना ही अच्छे से ग्रोथ करेगा। तो इस प्रकार से देखिए महीने में एक बार आपको इसकी गुड़ाई कर देनी है और गुड़ाई करने के बाद हम कंपोस्ट जो आपको बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों देखिए ये हमने ली है गोबर की खाद, गाय के गोबर की खाद, जो कि अच्छे से सड़ी हुई होनी चाहिए। अगर आप चाहें तो इसकी जगह वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं। साथ में नीम खली, जो कि इसमें भी काफ़ी एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, साथ में ढेर सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। और हमने लिया हुआ है एप्सम सॉल्ट, इसको आप मिट्टी में भी डालें, साथ में इसका स्प्रे भी पत्तियों पे करें। वो कैसे करना अभी मैं आपको वीडियो में आगे वो भी बताने वाला हूँ। इसके अलावा दोस्तों ये हल्दी है, मैंने अभी आपको बताया कि जो कड़ी पत्ता का पौधा है वो मॉइस्चर को पसंद करता है, तो मिट्टी नम रहने की वजह से कभी-कभी रूट रॉट या फिर फंगस का जो प्रॉब्लम है वो आती है, तो इसकी वजह से हम हल्दी पाउडर को यूज कर रहे हैं। साथ में हमने लिया है सीवीड के कुछ ग्रेनुअल्स, जो कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं ढेर सारे, करीब 16-17 जितने होते हैं, इसमें सभी प्रकार के कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। तो ये पौधे की ओवरऑल ग्रोथ को काफी अच्छे से इन्हेंस करता है। इन सभी चीजों को हम आपस में मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद दोस्तों हमने जो गुड़ाई की हुई है पौधे मिट्टी की, इस मिट्टी में हमें ये 12 बाई 12 इंच का ग्रो बैग है, इसके हिसाब से करीब दो मुट्ठी हम इसमें ये कंपोस्ट जो हमने तैयार किया हुआ है इसको दे देंगे। और देने के बाद मिट्टी में अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। और अगर मिट्टी आपकी पहले से गीली है दोस्तों तो उसमें आप वाटरिंग ना करें, और मिट्टी अगर गीली नहीं है तो आप उसमें वाटरिंग कर दीजिए। तो ये हो गया दोस्तों हमारी कंपोस्ट। अब दोस्तों एक जो कढ़ी पत्ते के लिए सबसे जरूरी फर्टिलाइजर है, हम उसकी भी बात कर लेते हैं। तो वो है दोस्तों ये इस प्रकार से सड़ी हुई दही या छाछ, जो जितनी ज़्यादा सड़ी होती है उतनी अच्छी होती है। तो मैं देखिए दोस्तों, मैं आप जब भी हमारे यहाँ छाछ या दही खट्टी हो जाती है और उसको हम यूज नहीं करते हैं तो मैं इस प्रकार से उसे बोतल में भर के रख लेता हूँ और टाइम टू टाइम महीने में एक बार हम इस कढ़ी पत्ते में इसको यूज करते हैं। कैसे यूज करना है, जितना हमने कढ़ी छाछ या दही लिया हुआ है उसका चार गुना पानी हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो देखिए हमने आधे गिलास दही ली हुई थी और हम इसमें दो गिलास पानी को ऐड कर लेंगे। इस प्रकार से देखिए ये हमारा फर्टिलाइजर जो है ये तैयार हो गया है। और इसमें आपको कैल्शियम साथ में जो नाइट्रोजन है वो काफ़ी अच्छी मात्रा में मिल जाती है। तो हमने अपने इस पौधे में इसको दे देना है। महीने में एक बार अगर आप ऐसा देख करते हैं, ये जो फर्टिलाइजर मैंने आपको बताया ये देते हैं, तो आप अपने कढ़ी पत्ते की ग्रोथ देख सकते हैं। इसी प्रकार से आपका कढ़ी पत्ता घना हो जाएगा। साथ में मैंने दोस्तों आपको बताया अभी एप्सम सॉल्ट का हम मिट्टी में हमने एप्सम सॉल्ट दिया है। साथ में अगर हम इसको 15 से 20 दिन में एक बार एक चम्मच एक लीटर पानी में घोल के एप्सम सॉल्ट इसकी पत्तियों पे स्प्रे करते हैं तो पत्तियों में जो ग्रीनरी है और साथ में जो चमक है वो काफ़ी बढ़ जाती है। अगर आप एप्सम सॉल्ट नहीं देना चाहते हैं तो आप एलोवेरा का जो लिक्विड कंपोस्ट बना के उसे भी स्प्रे कर सकते हैं पौधे पे, उससे भी इनकी पत्ती, इसकी पत्ती में चमक और जो ग्रीनरी है वो काफ़ी अच्छे से बढ़ती है। तो आपका पौधा देखने में काफ़ी खूबसूरत होगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जो रोग होता है इसमें इसमें एफिड्स का या मिलीबग्स का जो अटैक होता है उसके लिए आप नीम ऑयल का जो स्प्रे है इस पे पौधे पे कर सकते हैं। कैसे स्प्रे करना है वो भी मैं अभी आपको बताता हूँ। साथ में मैं आपको बता दूं कि कभी-कभी इसमें ब्लैक माइट्स भी अटैक करती हैं, तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं कि मिल, नीम ऑयल को पाँच एम एल नीम ऑयल, साथ में दस दस, पाँच से दस एम एल जो पानी है उसमें मिक्स करके किसी कपड़े में लगा के आप इसको कपड़े से वाइप कर सकते हैं, तो आपका जो ब्लैक माइट्स का प्रॉब्लम है या एफिड्स का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। अब नीम ऑयल का हमें स्प्रे कैसे करना है दोस्तों? तो दोस्तों नीम ऑयल का स्प्रे, स्प्रेयर बोतल में हमने एक लीटर पानी ले लिया है। इसमें हम पाँच एम एल नीम ऑयल को लेंगे। देखिए पाँच एम एल हमने नीम ऑयल ले लिया है और साथ में कोई भी डिटर्जेंट पाउडर या फिर liquid dish wash, soap, hand wash जो भी हो वो आपको इसके आ, कुछ ड्रॉप्स ले लेने। ऐसा इसलिए करना पड़ता है दोस्तों क्योंकि जो नीम ऑयल होता है वो सॉल्युबल नहीं होता है, अच्छे से घुलता नहीं है पानी में। तो जब हम डिटर्जेंट लेते हैं तो वो पानी में अच्छे से घुल जाता है। अब इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करके पूरे पौधे पे अच्छे से हमें स्प्रे कर देना है। सभी पत्तियों पे हमें इसका स्प्रे करना है, आगे और पीछे दोनों साइड से, जिससे कि जो भी एफिड्स हों, मिलीबग हों, वो सब ये नीम ऑयल उनसे प्रिवेंट करता है और उन्हें ख़त्म करता है। अगर ज़्यादा अटैक है तो आपको इसको हफ्ते में एक बार, और अगर आपको ज़्यादा अटैक नहीं दिख रहा है एफिड्स का या मिलीबग का, तो आप महीने में एक बार इस स्प्रे को नीम ऑयल के पौधे पे देते रहेंगे तो आपका पौधा इस प्रकार से काफ़ी घना, ग्रीन और चमकदार दिखता रहेगा।